हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिनको कि इस बार परीक्षा में बहुत ज़्यादा परेशानी होगी या फिर होने वाली है, क्योंकि अधिकतर छात्र अभी तक परीक्षा दिए नहीं हैं। अभी बस जो है सेकेंड फेज तक परीक्षा कंप्लीट हुई है, थर्ड फेज की परीक्षाएं चल रही हैं। तो आप लोग ने थंबनेल पढ़ ही लिया होगा, जो कि बिल्कुल सच है। ऐसे छात्र जो कि ध्यान नहीं दे रहे हैं वो बिल्कुल फेल हो जाएंगे और उनको पास होने की जो है बिल्कुल भी उम्मीद नहीं होगी। तो आखिर कौन-कौन से ऐसे छात्र हैं, क्या आप लोग जो है वो सावधानियां नहीं बरत रहे, क्या आप लोग जो है अच्छी तरीके से तैयारी नहीं कर रहे हैं, किस वजह से आपको फेल किया जाएगा, तो पूरी डिटेल में बताऊंगी आप लोग को। जो छात्र परीक्षा दे चुके हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वीडियो, जो देने वाले हैं, चाहे आप एनुअल के हैं चाहे आप सेमेस्टर के हैं, ठीक है, तो चाहे आप थर्ड फेज में फेज में दे रहे हैं या फोर्थ में देने वाले हैं, फिफ्थ में, कभी भी आप परीक्षा देने वाले, चाहे फ्यूचर में कभी भी परीक्षा दीजिएगा, चाहे आप उन्नीस के हैं, बीस के हैं, अठारह के, सभी छात्रों के लिए वीडियो है, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को अंत तक सुनिएगा, समझने की पूरी कोशिश करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही पल पल की खबर आपको मेरे के माध्यम से हमेशा मिलती रहेंगी। देखिए, फेल होने की जहाँ तक बात है और आप लोगों को सावधानी बरतने की बात है, तो सिर्फ ये इन छात्रों के लिए नहीं है कि जो अभी परीक्षा दे रहे हैं या देने वाले, फ्यूचर में कभी भी कोई भी छात्र अगर इस वीडियो को देखेंगे तो उनके लिए यह हेल्पफुल होगा। क्योंकि फ्रेंड्स देखिए, अब जो परीक्षा आप लोग की होने हो रही है, अब जो पैटर्न चेंज हुआ है जब से, और जब से ये ऑनलाइन परीक्षा का जो है आप लोग का शुरू हुआ है, तब से जो है बहुत चीज़ जो है चेंज हो गया है, ठीक है। लेकिन मैं आप लोग को एक चीज़ बताऊं कि ऑनलाइन परीक्षा पिछली बार भी हुआ था, इसके पहले जो दो हज़ार अठारह वाले छात्रों की परीक्षा हुई थी वो भी ऑनलाइन ही हुई थी, लेकिन वो बहुत ईजी परीक्षा हुई थी फ्रेंड्स। वो जो है निमी पोर्टल के माध्यम से परीक्षाएँ ली गई थी और सेंटर पे ही परीक्षा हुई थी, ये आप लोग को पता होगा अच्छे तरीके से। लेकिन इस बार जो अभी से परीक्षा शुरू हुई है, बहुत ज़्यादा हार्ड परीक्षा हो रही है और आगे भी बहुत इससे भी ज़्यादा कठिनाइयाँ आप लोग की बढ़ती ही जाएगी। धीरे धीरे हर एक साल जो है ऑनलाइन परीक्षा में आप लोग की कठिनाइयाँ बढ़ती जाएगी। देखिए, पहले जो एग्ज़ाम होता था वो सेंटर पे होता था फ्रेंड्स, आप लोग को पता है। लेकिन अब जो परीक्षा हो रही है वो अधिकतर कहाँ पे हो रही है, कंप्यूटर सेंटर सेंटर पे हो रही है। पहले आपके ITI सेंटर पे होती थी और ज़्यादातर गवर्नमेंट ITI से होती थी या प्राइवेट ITI को शामिल किया जाता था। इस बार भी है, ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ कि गवर्नमेंट ITI प्राइवेट ITI नहीं है, लेकिन इस बार कंप्यूटर सेंटर को भी शामिल किया है जहाँ पे कि गवर्नमेंट जॉब की परीक्षा होती है, जैसे बैंक की एग्ज़ाम की, रेलवे की, या फिर कोई भी एसएससी का। आप लोग जानते ही होंगे, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दिए होंगे, जो छात्र गवर्नमेंट जॉब के लिए जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो दिए होंगे, उनको पता होगा कि जब उनका सेंटर जाता है तो कैसे जगह पे सेंटर जाता है। मतलब इतना वहाँ पे सख्त होता है, इतना पे वहाँ पे जो कोई भी चीटिंग, तो चीटिंग का तो सो, सोचना भी नहीं होता है। मतलब आप आस पड़ोस के छात्रों का भी कुछ भी देख नहीं सकते हैं जो आपके पास में भी बैठे हुए हैं, ठीक है। इस तरीके से होता है और बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती है, उसमें जो सिर्फ कंप्यूटर से ही होते हैं, ठीक है। वहाँ पे सिर्फ एग्ज़ाम के लिए ही वो सेंटर बनाया जाता है, ठीक है।
तो वहाँ पे जो है आप लोग का सेंटर भेजा जा रहा है या फिर आगे फ्यूचर में भेजा जाएगा, चाहे वो अक्टूबर में परीक्षा हो, नवंबर में हो, दिसंबर में हो, ठीक है। तो ऐसी जगहों पे जो है आप लोग की परीक्षाएँ हो रही हैं। तो आखिर इसमें आपको फेल क्यों जा किया जाएगा? क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो कि पहले वाली परीक्षा को देखते हुए ध्यान में रखे हुए कि ऐसे परीक्षा होती है, चीटिंग भी थोड़ी बहुत चल सकती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको खुद पे ही निर्भर रहना है। अगर आप थोड़ी सी भी तैयारियाँ कर लिए हैं, देखिए आप लोग को एक चीज़ यहाँ पे राहत मिल सकती है कि निगेटिव मार्क्स इसमें नहीं है, ठीक है। निगेटिव मार्क्स बिल्कुल भी नहीं है। आपको जो है पूरा क्वेश्चन, मान लीजिए मैं एक सपोज बता रही हूँ आपको, ऐसा नहीं है कि जो है हंड्रेड परसेंट मैं जो है गारंटी के साथ बोल रही हूँ, हंड्रेड क्वेश्चन मान लीजिए आया, ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन है तो हंड्रेड में हंड्रेड आप सॉल्व करके आइए, ठीक है। लेकिन आप ये भी सोचिएगा कि हंड्रेड में हंड्रेड चलो कुछ भी पढ़े नहीं, कुछ भी आइडिया है नहीं, हंड्रेड में हंड्रेड बस ऐसे ही अपने मन से कुछ भी A B C D tick करके आ गए और पास हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। हंड्रेड क्वेश्चन में आप हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करके आइए, लेकिन कम से कम हंड्रेड क्वेश्चन में आपको ट्वेंटी से थर्टी क्वेश्चन भी आपको कंफर्म होना चाहिए कि ये कंफर्म है, मैंने पढ़ा है और ये सही ही होगा, ठीक है। उसके बाद आप इसमें यदि मान लीजिए कि आप थर्टी क्वेश्चन अपने मन से जो है वो सही कर दिए कि ये बिल्कुल सही होगा, ये आपका पढ़ा हुआ है, तो आप हंड्रेड में से सेवेंटी क्वेश्चन अगर अपने मन से भी आप टिक करके आते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ तो सही हो ही जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप अपने मन से टिक करिएगा तो सारा का सारा गलत जाएगा। और निगेटिव मार्क्स तो है नहीं कि आपके मार्क्स कटेंगे, चाहे गलत हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर सही हो गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो ये आपको एक राहत मिल सकती है, लेकिन उन छात्रों को राहत मिलेगी जो कुछ ना कुछ पढ़ के जाएंगे, कम से कम वो ट्वेंटी क्वेश्चन भी अगर वो सॉल्व करके आएंगे तो उनके लिए राहत है कि कुछ जो है वो आधा सही करके आया है तो उनको कॉन्फिडेंस है कि मैंने आधा तो सही कर दिया है तो इतना तो मार्क्स मुझे हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, ये तो मैं पढ़ के गया था। लेकिन आधे में वो कन्फ्यूज रहेंगे कि चलो अभी एट्टी क्वेश्चन मैंने अपने मन से टिक किया है तो उसमें कुछ ना कुछ तो दस बीस क्वेश्चन तो सही हो ही जाएंगे, तो वो पास होने की उनकी पूरी उम्मीद रहेगी। लेकिन जो छात्र कुछ भी नहीं पढ़ के गए हैं वो बिल्कुल ही जो है एकदम आराम से सारे नोट्स वगैरह फेंक दिए हैं, बुक कहाँ रखा हो उनका पता भी नहीं है, बस वो चीटिंग पे जो है ध्यान रख के वो परीक्षा देने चले गए और वो हंड्रेड में हंड्रेड क्वेश्चन अपने मन से कुछ भी टिक करके आ गए, तो आप लोग की बहुत कम उम्मीद है, ज़्यादा उम्मीद है आपके फेल होने की, क्योंकि एक तो क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा हार्ड आ रहा है, टफ हो गया क्वेश्चन, सारा कुछ चेंज हो गया है। अब नीमी पोर्टल का जो आप लोग का नीमी का क्वेश्चन आता था वो भी नहीं आ रहा है, सारा कुछ जो है चेंज कर दिया गया प्रोसेस, तो ऐसे में आप लोग को बहुत ज़्यादा परेशानियाँ होंगी, ठीक है। तो इसलिए मैं आप लोग को बता रही हूँ कि आप लोग अब बिल्कुल भी चीटिंग पे ध्यान मत दीजिए, क्योंकि अब जिस तरीके से कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होता है वैसे आप लोग की एग्ज़ाम हो रही है। जो छात्र परीक्षा दे चुके हैं आप उनसे पूछ सकते हैं। अगर आपने परीक्षा दे दिया है तो आप लोग ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में ये चीज़ कि आप लोग का सेंटर कहाँ गया था, गवर्नमेंट ITI में गया था, प्राइवेट ITI में गया था या फिर कंप्यूटर सेंटर पे गया था, और आप लोग की परीक्षा कैसी गई, क्या चीटिंग चल रही थी, क्या वहाँ पे आपको कुछ थोड़ा बहुत हेल्प मिल रहा था या फिर आप लोग अपने से खुद से सॉल्व करके आए हैं, ये आप लोग जरूर बताइएगा ताकि मुझे भी ऐसा पता चलेगा कि आखिर जो छात्र एक्सपीरियंस करके आए, छात्र जो परीक्षा दे के आए उनको अच्छी तरीके से पता होगा कि उनकी परीक्षा कैसी जा रही है। देखिए ITI सेंटर पे जहाँ पे जाएगा परीक्षा, गवर्नमेंट ITI हो या प्राइवेट ITI, तो वहाँ पे थोड़ी बहुत हेल्प आपको मिलेगी, वहाँ पे थोड़ा बहुत आप चीटिंग कर सकते हैं। लेकिन कंप्यूटर सेंटर पे जहाँ आप लोग का चला गया सेंटर, वहाँ पे आप लोगों को कोई हेल्प नहीं मिलेगी। देखिए आप कंप्यूटर सेंटर पे आप पाँच मिनट भी लेट जाइएगा तो आपको वहाँ सेंटर से निकाल दिया जाएगा, आपको अंदर जाने के लिए नहीं दिया जाएगा। इस तरीके से गवर्नमेंट जॉब छात्रों के साथ होता है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जाते हैं, अगर वो पाँच मिनट भी लेट हो जाते हैं तो उनको अंदर जाने के लिए नहीं मिलता है। तो आप लोग के साथ भी ऐसा हो सकता है, इसलिए आप लोग प्रे करिए कि आप लोग का कंप्यूटर सेंटर पे ना जाए सेंटर, बल्कि आपके ITI सेंटर पे जाए, ठीक है, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट हो, ठीक है। तो इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग को ये वीडियो जो है बना दूं ताकि आप लोग अभी से, अभी भी जिनका अक्टूबर में परीक्षा है, जिनका नवंबर में परीक्षा है, आप अभी भी से भी सतर्क हो जाइए। अभी भी दस दिन का टाइम है आप लोग को, अगर अक्टूबर में परीक्षा होगी तो, नवंबर में होगी तो अभी भी आप लोग के पास दो महीने ढाई महीने का टाइम है, अभी भी आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि आप पहले से तो पढ़े हुए हैं ही, बस रिवीजन करना है एक बार जो है फिर से जो है रीचेक करना है, फिर से एक बार दिमाग में जो है जो भूल गए हैं उसको रिवाइज कर लेना है। तो अभी बहुत टाइम है, आप लोग प्रिपरेशन कर लीजिए और परीक्षा में पास होने की पूरी जो है उम्मीद आप लोग रखिए और पढ़ के जाइए, कम से कम ट्वेंटी क्वेश्चन सॉल्व करके आइए अपने मन से सही, उसके बाद आप जितना भी सॉल्व कर दीजिए वो अलग बात है। तो ये अपडेट था जो कि आपसे शेयर करना था फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स आज इतना ही, इतना ही, थैंक यू. वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा।